Nifty small cap 250 index.
जी।
तो ओवरऑल सेंटीमेंट थोड़ा बहुत वीक रह सकता है स्मॉल एंड मिड कैप्स में, बट दो तीन दिन बाद अ, हालत सुधर सकता है। जी अ, बड़ी गिरावट में एफआईआई का डेफिनेटली बहुत बड़ा हाथ रहेगा, एक्स- ऐसा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि जो सिग्निफिकेंट फॉल हुआ था मॉर्निंग ट्रेड्स में वो डेफिनेटली बिग टिकट सेलिंग की वजह से हुआ था। और अ, जैसे हम लोग देख रहे हैं कि नीचे के लेवल से भी बाइंग नहीं आ रहा है, तो जो बने स्ट्रांग बाइंग नहीं आ रहा है, स्ट्रांग रिकवरी नहीं आ रहा है, तो मेरे ख्याल से सेलिंग प्रेशर बरकरार है मार्केट में अभी भी।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि सेलिंग कम हो गया।
हम्म।
हाँ, फॉर द टाइम बीइंग मेरे ख्याल से सेलिंग थोड़ा बहुत अ, रुक गया, लेकिन कंप्लीटली बंद नहीं हो गया। और सेंटिमेंट ओवरऑल नेगेटिव रह, रह सकता है और sell on rise kind of market रह सकता है जब तक 24,100 के नीचे निफ्टी रहता है।
जी।
और डेरिवेटिव डेटा की बात करूँ तो एफआईआई का डेरिवेटिव में more than 65 70% short position है इंडेक्स फ्यूचर में।
हम्म।
तो तो कैश मार्केट में as well as derivative market में एफआईआई शॉर्ट साइड में करा है।
क्या पॉजिटिव आउटलुक की उम्मीद अब अब की जा सकती है? बाजार संभलेगा आज के दिन?
जी, मुझे लगता है कि मार्केट आज सिग्निफिकेंट कट लेके बंद करेगा, करेक्शन लेके बंद करेगा।
हम्म। हम्म।
बट इंट्राडे बेसिस में एक छोटा मोटा रिकवरी आ सकता है, अ, जो कि निफ्टी को चौबीस हजार के पास तक लेके जा सकते हैं एक बार। चौबीस हजार के चौबीस हजार से लेके 24,100, ये रेजिस्टेंस जोन है अभी।
हम्म। जी।
उसके पास जाने के बाद हो सकता है वापस एक बार सेलिंग प्रेशर आए। और अ, मुझे लगता नहीं कि आज निफ्टी कंप्लीटली रिकवरी लेके बंद करेगा।
हम्म। कौन से पसंद आ रहे हैं सर अभी जो स्थिति है बाजार की, उसके हिसाब से आप कौन किस तरीके के स्टॉक्स में रिकमेंड करेंगे निवेश करना?
अ, जी, अभी देखिए मार्केट में जो अ, अ, अभी ऐसा मार्केट जब होता है, जब करेक्टिव मार्केट होता है, तो जिसका क्वार्टरली जो रिजल्ट आता है उस रिजल्ट जिसका अच्छा रहता है उसका ही अ, उसमें फोकस रखना अच्छा होगा।
हम्म।
अगर टेक्निकल लेवल्स की बात करें तो कुछ स्टॉक में अच्छी खासी करेक्शन होना चालू हुआ इस मार्केट में। ऐसा नहीं कि पहले से करेक्शन हो रहा था मार्केट टॉप से पहले से वीकनेस में था, वो स्टॉक मत लीजिए।
हम्म।
जो स्टॉक अभी रिसेंट करेक्शन में नीचे है, मतलब अ, जो स्टॉक में सिग्निफिकेंट करेक्शन रिसेंटली हुआ मार्केट के साथ साथ, उसी स्टॉक में एंट्री लेने का कोशिश कीजिए।
जी। हम्म। हम्म।
और अभी अ, फिलहाल अ,
जी सर, कुछ स्टॉक्स अगर आप रिकमेंड करें, कुछ स्टॉक्स जो इस समय बेहतर दिख रहे हो आज के लिए या आने वाले वीक के लिए।
आज तो मैक्सिमम स्टॉक बेहतर नहीं कर रहे।
हम्म।
अ,
बाय ऑन डिप्स की सलाह है सर इस मूड माहौल में मार्केट के?
जी हाँ, बाई ऑन डिप्स की सलाह है। टाटा मोटर्स देख सकते हो, रिलायंस देख सकते हो, फिर एसबीआई तो मुझे अच्छा लग रहा है, बैंकिंग स्टॉक्स अच्छा लग रहा है मुझे, बैंकिंग फाइनेंशियल स्टॉक्स अच्छा लग रहा है।
जी। हम्म। जी।
और होटल स्टॉक कुछ स्टॉक स्पेसिफिक अच्छा लग रहा है, लेमन ट्री है जैसे होटल हो गया जो सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहा है, तो वो अच्छा लग रहा है।
हम्म।
फिर अ,
सर अगर बैंकिंग स्टॉक्स में देखा जाए तो क्या पीएसयू बैंक्स पर दाम लगाना इस मूड माहौल में सही होगा? प्राइवेट बैंक्स या पीएसयू बैंक्स?
पीएसयू जी पीएसयू बैंक्स में दाव लगा सकते हो क्योंकि सिग्निफिकेंट करेक्शन हुआ, कुछ स्टॉक स्पेसिफिक रहना डेफिनेटली चाहिए। जो जो लार्जर पीएसयू बैंक है जैसे एसबीआई हो गया, कैनरा बैंक हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, अ, ये सब बैंक्स में ये सब बैंक, बैंक्स अच्छा लग रहा है।
हम्म। हम्म।
फिर प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में जो छोटा छोटा प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है, मतलब अ, ब- जो बैंक उतना ऐसे ऐसे बैंक जैसी बड़ा नहीं बड़ी नहीं है, लेकिन अ, अ, छोटा बैंक जैसे सीयूबी है, फिर फेडरल बैंक है, ये सब बैंक्स में बाई की सोच सकते हो, बाइंग के लिए सोच सकते हो।
हम्म। जी। सर बैंक ऑफ बड़ौदा अ, पसंद आ रहा है आपको, लेकिन एक अ, यहाँ पर मैं ये भी सवाल करना चाहूँगी कि आज तो बुरी तरह टूटा है सर बैंक ऑफ बड़ौदा, तो क्या आउटलुक पॉजिटिव है इस समय बैंक ऑफ बड़ौदा का गिरावट के बाद भी?
जी आउटलुक पॉजिटिव है क्योंकि वीकली चार्ट देखता हूँ तो वीकली चार्ट में खास कुछ करेक्शन रिसेंटली हुआ ही नहीं। मार्केट में जो करेक्शन आया था वो बैंक ऑफ बड़ौदा पार्टिसिपेट किया नहीं।
हम्म।
उल्टा last week Nifty last week Nifty sideways था, बट बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक सिग्निफिकेंट अपसाइड दिखाया लास्ट वीक में। तो स्टॉक में स्ट्रेंथ है मेरे ख्याल से।
जी। हम्म। बैंक ऑफ बड़ौदा में स्ट्रेंथ है सर, पीएनबी में स्ट्रेंथ नजर आ रही है क्या? पीएनबी कैसा लग रहा है आपको इस समय?
पीएनबी भी अच्छा लग रहा है। पीएनबी में एक अ, अच्छ- अच्छी खासी फॉर्मेशन है। अ, जो सिग्निफिकेंट करेक्शन पीएनबी में हुआ था, मतलब 100 140 के आसपास से करेक्शन हुआ था और नीचे सीधा 92 तक आ गया था।
हम्म।
50 रुपये का करेक्शन होने के बाद एक सिग्निफिकेंट रिवर्सल फॉर्मेशन है। डेली सॉरी वीकली चार्ट में एक स्ट्रॉन्ग एक बुलिश हरामी पैटर्न बना है।
जी।
तो अभी एक्सपेक्टेशन है कि ये स्टॉक 110 तक जा सकते हैं, 110, 10, 11, 111 के ऊपर स्टॉक में फर्दर रैली आ सकता है।
हम्म। हम्म। जी। 111 के ऊपर फर्दर रैली आ सकता है सर, तो अ, अभी अगर पीएनबी के साथ जाना चाहें तो निवेशक जा सकते हैं, आप रिकमेंड करेंगे?
जी जा सकता है, 98 का स्टॉप लॉस रख के बाई कर सकते हो आप।
जी। बाय करने की रिकमेंडेशन 98 का stop loss. Sir PSU banks में तो हमने डिस्कस कर लिया, लेकिन एक प्राइवेट बैंक है सर आईसीआईसीआई बैंक, जो बुरी तरह करेक्शन दिखा रहा था पिछले हफ्ते, आज भी बैंकिंग स्टॉक में अ, बहुत अच्छी बढ़त नहीं दिखाई दे रही है सर। आईसीआईसीआई के साथ क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए, कैसा आउटलुक है इस बैंक का?
जी आईसीआईसीआई रिसेंटली एक ब्रेकआउट दिया था डेली चार्ट पे, तो सेंटीमेंट डेफिनेटली पॉजिटिव है।
हम्म। जी।
अ, हालाँकि आज का दिन एक थोड़ा बहुत सेंटीमेंट वीक लग रहा है ओवरऑल मार्केट की साथ साथ आईसीआईसीआई बैंक में भी वीकनेस है, लेकिन ओवरऑल सेंटीमेंट मुझे पॉजिटिव लग रहा है शॉर्ट टर्म के लिए। नहीं, कॉन्फिडेंस तो दिख नहीं रहा है मार्केट में, डेफिनेटली कॉन्फिडेंस तो इतना दिख नहीं रहा है।
हम्म।
पर्टिकुलर लेवल के ऊपर जाता है तो मैं लेवल वाइज ट्रेड करना चाहूँगा।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि कॉन्फिडेंस नहीं है तो लॉन्ग ट्रेड नहीं लेना है।
जी।
जब भी मेरे को ब्रेकआउट मिलेगा टेक्निकल चार्ट पे अगर कुछ दिखेगा तो मैं डेफिनेटली पोजीशन बनाऊँगा।
हम्म। हम्म।
सर चौबीस हजार पे वापस आएगा क्या?
अगर
चौबीस हजार से बुरी तरह टूट गया निफ्टी।
जी हाँ, डेफिनेटली वापस आ सकता है अगर एफआईआई का। देखिए अभी एफआईआई का मार्केट में शॉर्ट पोजीशन इंडेक्स में अराउंड सेवेंटी परसेंट और मोर देन सेवेंटी परसेंट, तो ऐसा जब पोजीशन होता है धीरे धीरे करके उन लोगों का शॉर्ट पोजीशन कटना चालू होता है।
हम्म। हम्म।
तो एफआईआई का शॉर्ट पोजीशन अगर स्क्वायर अप होता है उसके बाद मार्केट में एक रिकवरी का एक्सपेक्टेशन है।
जी। हम्म।
मार्केट क्या होता है, जब सेंटिमेंट खराब होते हो तो एकदम बहुत ज्यादा खराब हो जाता है। अभी ऐसा स्थिति में मार्केट जा रहा है कि सेंटिमेंट एकदम खराब दिखेगा, उसके बाद एफआईआई का जो जो है शॉर्ट पोजीशन कवर होते हुए दिखेगा, तब जाके मार्केट ऊपर आएगा।
हम्म।
तभी हो सकता है कि शॉर्ट टर्म के लिए हम लोग अ, एकदम बेयरिश मोमेंटम मार्केट में है, बट एक बार एफआईआई का सेलिंग कम हो कम हो जाए या स्टॉप हो जाए उसके बाद रिकवरी आ सकता है मार्केट में।
हम्म।
तो हम लोग उस लेवल के आसपास पहुँच रहे हैं।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।